जै स्री कृष्णा राधे राधे छिपकली आपके घर में भी होगा क्योंकि बारिस का मौसम यानि कि स्रावन का मां आने के पहले छिपकली बहुत सारे घर में चली आती है घर में छिपकली का होना आम बात है अक्सर आपने देखा होगा आपके कमरे में किसी कोने में सिलिंग पर दिवाल पर आप छिपकली देखते हैं और जाड़ू या डंडे से मारके भगाते भी है लेगिन क्या आपको पता है कि सास्तुर में छिपकली को मा लक्षमी का प्रतीक माना गया है इसलिए छिपकली से ड और छिपकली के भी कलर होते हैं एक होता है सफेद वाला और एक होता है काला वाला तो दोनों ही छिपकली अलग लग फल देता है आज हम आपको उन्हीं फलों के बारे में बताएंगे तो सफेज छिपकली ज्यादा तर आपके घर में होता है और छिपकली के बारे में कुछ सुभ असु संकेत भी माने गया है जैसे कि अगर आप छिपकली को आपस में लड़ते वे देखते हैं तो ये अच्छा नहीं माना जाता है क्योंकि कहा जाता है घर के लोगों में मतवेर या जगड़ा होने की संभावना बढ़ जाती है अगर घर में छिपकली दिखें तो क्या करें आप एक छोटा सा परियोग कर सकते हैं किसी भी मंगलवार के दिन यह आपके जीवन की मुश्किलों को कम करेगा आपके बरकोत को बढ़ा देगा जैसे ही छिपकली दिखें आप पहले से संभाल कर एक लाल रंग का कपड़ा रख लें लाल रंग का छोटा सा ज़्यादा बढ़ानी कपड़ा रख लें छोटा सा मतलब रुमाल इतना कम सकम या उससे छोटा भी चलेगा और जैसे ही छिपकली दिखें मंगलवार के दिन इस कपड़े को छिपकली के ऊपर फेके जैसे कि यह कपड़ा छिपकली के ऊपर टच करें और फिर ट्रस करने के बाद तो कपड़ा गिरेगा नीचे लेकिन गिरने के पहले आप हाँ से कपड़े को ले ले जैसे कि वो जमीन में नहीं गिरे अगर डायरेक्ट आपके हाँ में यह कपड़ा आ जाता है तो इसका महा तो बढ़ जाएगा इसके बाद इस कपड़े के महा लेते हैं चांदी का तामबा का सिक्का नहीं मिला तो सिर्फ पांच एक रुपया का सिक्का रख ले अतीनों मिल जाए तो और अची बाद ठीक है अब इसको आप इसको लपेट कर याद रखिए बांधना नहीं है उसको लपेट ले अच्छा से और इसको अपने में चिपकली दिखती है तो आप चोटा सा प्रियोग भी कर सकते हैं भगवान की मूर्ति के पास जो आपने कुम-कुम चाबल रखा हुआ है ना थोरा सा उठा ले और चिपकली पर छिड़क दे और तुरंद अपनी मनोकामना विस बोले अगर कोई भी मनोकामना हो और ऐसा कि आपके घर में कोई सुमंगल बाते हो रही है कोई अच्छी बाते हो रही है चर्चाई हो रही है और चिपकली उसमें बोल दे बीच में आवाज कर दे तो वह खंडित हो जाता है तो यह सबी चीजों के कारण लोग चिपकली को घर से भगाते हैं बहुत तरह के देखता है ध्यान लखेगा वैसे तो सपने में चिपकली देखते हैं कीडे मुकरे खाते वे देखते हैं तो भी असुब संकेत हैं और चिपकली को मारना चिपकली से डरना या रेंगते वे देखना भी अच्छा नहीं माना जाता क्योंकि सपने में चिपकली आपको देखत पूजा घर में चिपकली का होना बहुत अच्छा होता है घर में संपत्ती बनी रहती है दर्ड़ता नहीं आती है लेकिन चुकि आज हम आपको कुछ खास प्रेव बताएंगे ये जितने भी हमने आपको बाते बताई वो सफेज चिपकली के बहुत साई लोगों के घर में काली चिपकली भी होती है लेकिन काली चिपकली के होने से कुछ इसके निगेटिव प्रभाव भी होते है काली चिपकली का होना और कुछ अच्छे प्रभाव भी होते है अगर आपके घर में काली चिपकली है तो संतान समंदी मुश्किले परिसान करेगी याद रखिए सफेज चिपकली तो सूब है लेकिन जो काली चिपकली है जैसे जिस घर में काली चिपकली ज़्यादा दिखे या दिखने लगे तो इसका मतलब है संतान के उपर कहीं ने कहीं मुश्किल का समय है तुरंत उनको आप हटाईए भगाईए घर से अब दीखिए जैसे कि अगर कोई प्रेग्नेंट है तो बहुत समल के रहना चाहिए क्योंकि काला चिपकली का मतलब होता है घर उपात या फिर संतान ना होना सं फ़ी दाईओं पर यह सभी चीजों पर या पर कहीं हो गया हो गया बहुत तरह की मुश्किलिए पैदा करता है और तीस्री पात काला चिपकली होने के फायदें भी है क्या है फायदे किसी का भी तंतर मंतर क्रूया आपके उपर असर नहीं करता है जाये वो लाग परियास क प्रोपर्टी के आप मालिक बन जाएंगे एक तरह पैसा भी आपका प्रवाद करेंगा टिकने नहीं देगा लेकिन संपत्ति का सुख भी आपको दिला देता है अगर कोट कचरी मुकदमा वेगरे चल रहा है उसमें आपको विजय स्री दिल बादेगा काला चिपकली तो काला चिपकली के होने से बड़ी हानी यह है कि संतान के उपर कस्ट है और पैसे नहीं टिकते हैं लाब यह है मुकदमे में विजय होती है भूमी घर भवन का सुख मिलता है और तीसरा आपके जीवन में जो तंद्र क्रियाया है वो असर नहीं करती चाहें लोग कितना भी आपको परिशान करना चाहें क्योंकि काला चिपकली के रहने से राहू का जो दूस्प्रफाव है वो थोड़क कम हो जाता है यहीं कि राहू एक्टिव होता है तो तंद्र मंत्र क्रियाय करवाता है लेकिन जब राहू एक्टिव ना हो तो तंद्र मंत्र क्रियाय जीवन प बक्ति बश्राइब करवा सेज पर आप यहांद कि अगर को यह क्या सब्सक्राइब करते हैं, जादा चिपकली होना कहीं भी अच्छा नहीं है क्योंकि चिपकली के बहुत सारे असुब लक्षन होते हैं उसके बारे में हम अगले वीडियो में बताएंगे लेकिन एक बात हमेशा ही याद रखिए कि जो काली चिपकली है अपने साथ अगर अच्छी चीजों को लाती है त आप प्रयोग कर सकते हैं चिपकली को भगाने के लिए ताकि आपके घर में परिसानी नाला है क्योंकि काला चिपकली होने से बच्चों पर भी असर है पैसे नहीं रुकेंगे जग्रे लडाई बाद भी बाद होंगे लेकिन अच्छा यह होगा कि केस्मुकद में में बिज लेकिन अक्सर कभी-कभी क्या होता है अधिकतर वो आपको काले रंग में ही दिखेगी एकाध है तो कोई दिक्कत नहीं ज्यादा है तो समल जाए और चिपकली का जो अंग पर सरीर के अंगों पर गिरने का भी सुबसु फल होता है उसके बारे में भी हम कोसिस करेंगे अग करने मिल जाएगा साथ ही आप गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं ग्रैंड धर्मासर्माग.com बैप साइट पर आईए पूरी तरह से जो तीस पर धारित है फिलाल विदा लेंगे हर हर महादेप कमेंट में लिखना मत भूलिए गाधानियों